नमस्कार आप सबी का स्वागत है हमारे यूट्यूज चैनल दा नॉलेज बड़ी में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आसुतोस कॉलेज के बारे में और साथ ही जानेंगे इस कॉलेज में एडमिसन के लिए कितना परसेंटर्स मार्ग चाहिए होता है यह कॉलेज कॉन-कॉन कॉर्स आफर करता है और इन कॉर्स के कितना फीस है यह सबी चीजे आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आप लोग इस वीडियो में लाज तक बने रहें ताकि आपको आसुतोस कॉलेज के बारे में पूरी जानकारी मिल सके दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटा से रिक्वेस्ट है यदि आपने हमारे यूटूब चैनादा नौलेज बड़ी को सस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सस्क्राइब करें और बैल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वारी नई वीडियो की नोटिप्रिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए बिल्कुल भी समय ना वेश्ट करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं आसुतोस कॉलेज के बारे में आसुतोस कोलेज के संस्थापक यानि इस कोलेज के फाउंडर स्री आसुतोस मुकर्जी जी थे इस कोलेज की अस्थापना यानि इस कोलेज की establishment 1916 में हुआ था दोस्तो एक बात और जानना जरूरी है इस कोलेज के बारे में 1916 में जब इस college का establishment हुआ था तब इस college का नाम South Subraban college था और 1924 में जब इस college के founder यानी स्री आसुतोस मुकरजी जी का death हुआ तब से इस college का नाम आसुतोस college रख दिया गया और तब से आज तक इस college का नाम आसुतोस college है आसुतोस college South Kolkata का one of the best college में से एक है चली अब मैं आपको इस college के address को बताता हूँ इस college का address है 92 स्यामा परसाथ मुकरजी रोड कोलकाता 70026 यह college जतिन दास पार्क मेट्रो इस्टेशन के पासी में है चली अब इस college का contact number और email ID का नाम जान लिजिए ताकि आप इस college से contact कर सके यह देखिए यह इस college का contact number है और यह इस college का email ID है ज़िए आपको admission के समय आपको कोई problem हो तो आप इस email ID पे message कर सकते हैं या इस contact number में contact कर सकते हैं चली अब बात करते हैं असुतोस college कौन कौन सा course offer करता है और उन course का क्या क्या फीस है यह जानने के लिए हमें चलना होगा college का official website पर सबसे पहले आप लोग अपना chrome browser open कर लीजिएगा open करने के बाद यहाँ पर search किजिएगा www.asutoscollege asutoscollege.in .in यह search किजिएगा search करने के बाद यहाँ देखिए असुतोस college का official website open हो चुका है open होने के बाद यहाँ थोड़ा देखिए नीचे आईएगा नीचे आने के बाद यहाँ देखिए A grade का rank दिखा रहा होगा आपको NAC के तरब से A grade का rank दिखा रहा है मैं एक बाद बता दूँ आसुतोस college जो है South Kolkata का सबसे पहला college है जिसे NAC के तरब से A grade rank मिला हुआ है तो इससे आप अंदर्जा लगा सकते हैं कि आसुतोस college कितना reputated college है South Kolkata का खास कर कि South Kolkata का कितना reputated college है सबसे आप लोग इसी सॻान जातार लगा सकते हैं तो चलीशे हें हम जानते हैं आसुतोस college कि want के बारे में यहां जानने के लिए देखें यहां पर कोर्स का option का ओप्शन दिखा रहा है मैं Zoom करकें दिखा रहा हूं यहां देखें लिएक उसे अंड der количество में क्लिक करने के वाद थोड़ा मुंस नीचे आते हैं अनोग नीचे आने के बाद ढ़िए स्वाद निश्च आचुकर देखिये मैं लिश्च सब्सक्रेम highly यहां देखें दिखा रहा है BSC, BSC में आपको honors मिल जाएगा, major मिल जाएगा और journal course तीनों course BSC में मिल जाएगा और देखें यहां पर course का नाम दिया हुआ है, इन course में आप लोग चाहिए तो honors journal या major subject पर BSC कर सकते हैं तो यहां पर देखें इतना सारा subject BSC में दिया हुआ है, आप देखें नीची आईएगा तो देखें यहां दिखा रहा है BSC Journal, BSC Journal में आपको यह सब course मिल जाएगा जिस पर आप लोग BSC Journal कर सकते हैं उसके बाद देखें यहां दिखा रहा है BA, BA में भी आपको honors major journal को तीनों मिल जाएगा और यहां देखें कोर्स का नाम है, आप लोग चाहिए तो किसी भी course में honor journal या major कर सकते हैं, ठीक है उसके बाद तो नीची आईएगा, नीची आने के बाद देखें यहां दिखा रहा है Bachelor of Business Administration यानि BBA यह college आसुतोस college जो है, वो BBA course भी offer कर रहा है, यह बहुत अच्छी बात है, जो BBA course करना चाहते हैं, वो आसुतोस college में कर सकते हैं और देखिए उसके बाद दिखा रहा है, यह course का हो गया, course के बाद दिखा रहा है qualification, आपको इन course के लिए क्या क्या qualification चाहिए, यहाँ पर देखिए सब detail wise दिया हुआ है, यह सब बहुत है, बहुत बड़ा बड़ा detail दिया हुआ है, मैं बताने जाऊंगा तो वीडियो बहु यदि आप किसी भी सब्जेक्ट में ओनर्स लेंगे तो आपको कितना percent marks चाहिए होगा, यदि आप honors लेते हैं तो आपका aggregate subject में 50 percent marks होना चाहिए, और related subject में 45 percent marks होना चाहिए, और यदि आप BVA course के लिए apply करते हैं, तो आपका 55 percent marks होना जरूरी है aggregate subject में, और यदि आप major subject के लिए apply करते हैं, major subject, तो आपका 45 percent marks aggregate subject में होना चाहिए, previous qualifying exam में, यानि 12th class में, उसके बाद देखिए, यदि आप journal course के लिए apply करते हैं, तो आपका class 12 में, यानि aggregate subject में, आपका 40 percent marks होना चाहिए, और यदि आप reserve sheet में बिलोंग करते हैं, यानि schedule cast, यानि SC, ST, OBC category में marks होना चाहिए, यह है course के बारे में, अब चलिए, अब course fees है, वो जान लेते हैं, वो जानने के लिए हमें सबसे पहले, उपर आना होगा, उपर आने के बाद यहां देखिए, यहां देखिएगा आपको एक admission का option दिख रहा होगा, तो इस पर click करते हैं, click करने के बाद थुर वो सब का update दे दिया गया है, इस college के website पे, तो यहां देखिए, जो first year admission दिखा रहा है, यहां पे हम लोग click करते हैं, click करने के बाद यहां देखिए, course list eligibility fees date apply online, यह सब ही दे दिया गया है, update college के तरफ से, तो यहां देखिए, form भणने के लिए क्या क्या जरूरी बात है, यहा यहां पे click करते हैं, fees पे, fees पे click करने के बाद यहां देखिए, fees का जितना भी चार्ट है, वो देखिए, open होके आज़ा है, यह पहले देखिए, यहां BSC honors, BSC honors का क्या क्या fees है, यहां देखिए, BSC honors का यह चार्ट दिया हुआ है, दोस्तों मैं एक बात बता देना चाहता बहुत सारा कोर्स दिया हुआ है, मैं एक एक कोर्स का फिस अगर बताने बैठूंगा, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, और आप लोग वीडियो देखना पसंद भी नहीं करेंगे, इसलिए आप लोग मैं चाहूंगा, आप लोग भी वेप साइट पे विजिट करे वीडियो देखने के बाद वेप साइट पे विजिट करें और सभी कोर्स का जितना फिस से आप लोग जान लें, ठीक है, इसलिए मैं अभी थोड़ा जो मेंन बात है वह आपको बता दे रहा हूं, उसके बाद देखिए वो BSC ओनर्स का है ये वाला, और ये वाला देखिए BSC जैनरल का फिस है, उसके बाद देखिए नीचे आईएगा, नीचे आनेक बाद यहां दिखाया रहा है BA Honors, यदि अब BA Honors करना चाते हैं, तो ये BA Honors का फिस है, और थोरा नीचे आईएगा तो देखिए ये BA Journal, यदि अब BA में जैनरल कोर्स करना चाते हैं, तो ये BA Journal का है और यदि याब बीबीय कोर्स करना चाहते हैं तो यह देखे बीबई कोर्स का फीस है तो बीबीय कोinkो कर देखें फीस है जो फ़र्स्ट ये जिखा रहा है वह आपको आप लोग जान लीजिए तो नीची आएगा थोड़ा नीची आने को यह देखिए जो स्यू के वेबसाइट ने आप दिया रहता है हो हर साल वही दिया हुआ है ज्याद है कुछ खास नहीं है सिर्फ जो एक्स्ट्रे एक्ट किया हुआ है मैं आपको बता दे रहा ह जैसे कि यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर सेवें नमबर में दिया हुआ है आपका फॉर्म फिलप करने का कितना चार्ज लगेगा वह दो सुर्पया लगेगा यहाँ देखिए लिखा हुआ है दा एप्लिकेशन फीज आर नॉट रिफंडेवल यानि कि यदि आप इस वह रिफंड नहीं किया जाएगा तो सोच समझ के ही दोस्तों आप लोग फॉर्म भरियेगा यदि आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तभी सोच समझ के भरियेगा नहीं तो और भी कॉलेज है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ब सबसे कर देते हैं कि कर देने के बाद यहां देखिये नीचे आते हैं बाइद तो यहां देखें को अव्य का जो फैसिलिटीज इस सब आ चुका है यहां देखें यह सब फैसिलिटीज यह असुतर्ष कोलेज प्रोवाइड कर आता है इस्टुएंज के लिए और यह ऐक पात मुझे अच्छा लगा कि यह कॉलेज होस्टल फैसिलिटी वे लवल कर रहाता है बोस्टेल बॉस्ट रहा है वोग्ष का अलग है मुझे इस कॉलेश का एक फैसिलिटी बहुत अच्छा लगा कि यह उस्टल प्रोवाइट कर आता है जिस्टुएंट के लिए सभी कॉलेश फोस्टल प्रवाइट नहीं कर आते हैं लेकिन यह असुतोष कॉलेश का अच्छा बात आधसुतोस तो कॉलेज का बॉइस का लिकें अलग है और गुर्स का अलग रहेगा यह बात भी अच्छा है उसके बाद देखिए आपे गेम ट्रॉट्स का फैसिलीटीज भी है एन एसेस का फैसिलीटी इस सेमिनर एन हल एन अअडिटोरियम भी इस कॉलेज में यही सब हैसे इस कॉलेज को यही था फार्सकार का रीवियू दोस्तों मैं उमेद करता हूँ इतनी इंफर्मेशन काफी और तो विजट करकर जांग सकते हैं धोस्तों इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिलकुल भी ना भूले और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता है मिलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक पे तब तक के लिए थैंक्यू दोस्तो